Namaskar doston, हर माता पिता को बेटी की शादी के बाद यही चिंता सताती है कि शादी के बाद क्या उनकी बेटी ससुराल में खुश रहेगी, अपनी जगह बना पाएगी, सबका दिल जीत पाएगी या नहीं। जो सुख और संपन्नता उसे मायके में मिली है, शादी के बाद क्या बेटी का वैवाहिक जीवन खुशहाल रहेगा या नहीं। इन सब बातों को लेकर माता-पिता चिंतित रहते हैं। अगर आप चाहते हैं आपकी बेटी का वैवाहिक जीवन खुशी से बीते तो उसके लिए यहाँ कुछ उपाय बताए गए हैं, जिन्हें आप बेटी की विदाई के समय अपना सकते हैं। अगर आप इन उपायों को अपना लेंगे तो आपकी बेटी भी हमेशा ससुराल में राज करेगी। आइए जानते हैं कौन से हैं वो उपाय जो बेटी की विदाई के समय करें। बेटी को विदा करते समय उसके पल्लू में सात हल्दी की गांठ बांध दें। फिर बेटी से कहें कि ससुराल पहुंचने के बाद बेटी उस हल्दी को पीले कपड़े में बांधकर अपनी अलमारी में रख दे। ऐसा करने से ससुराल में बेटी को खूब प्यार मिलने लगता है। विदाई से पहले माँ अपनी सिंदूर की डिब्बी में से अपनी बेटी को छोटी सी मांग भर दे। ऐसा करने से बेटी को उसके पति की तरफ से कोई परेशानी नहीं होगी और उसका पति हमेशा उसकी हर एक बात मानेगा। खुशहाल बीतेगा वैवाहिक जीवन। शादी में विदाई के समय बेटी को एक नारियल भेंट करें। इस नारियल को बेटी अपने ससुराल में पूजा घर में सात दिन के लिए रखे। सात दिन बाद इस नारियल को बेटी के हाथों से बहते हुए पानी में प्रवाहित करवा दें। विदाई के समय बेटी को तांबे की चार कीले दें। इन कीलों को बेटी अपने कमरे के बेड के चारों पायों में लगा दे। इस उपाय को करने से बेटी का वैवाहिक जीवन खुशहाल बीतेगा और ससुराल में हर कोई उसकी बात मानने लगेगा। ससुराल में नहीं होगी कोई परेशानी। बेटी को विदा करने से पहले एक लोटे में जल भरकर उसमें हल्दी और एक तांबे का सिक्का डाल दें। इस जल से भरे लोटे को बेटी के सिर के ऊपर से सात बार घुमाएं। फिर इस लोटे को बेटी के हाथ में रख दें। जब बेटी विदा हो जाए तो इस लोटे के जल को पीपल के पेड़ पर चढ़ा दें। ऐसा करने से बेटी को ससुराल में किसी भी तरह की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा।
बेटी की शादी के से एक दिन पहले उसके हाथों से तीन मेहंदी के पैकेट का दान करवाएं। मेहंदी के पैकेट में से एक पैकेट काली माँ के मंदिर में चढ़ा दें। मेहंदी का दूसरा पैकेट किसी सुहागिन को दान करवा दें। तीसरा पैकेट में से किसी सुहागिन महिला के हाथ में लगा दें मेहंदी और फिर उस पैकेट से ही बेटी के हाथ में भी मेहंदी लगवा दें। ऐसा करने से बेटी को शादी के बाद किसी भी तरह की दिक्कत नहीं होगी। दोस्तों, ये थी हमारी जानकारी बेटी के शादी के विदाई के समय क्या हम उपाय करें जिससे हमारी बेटी खुशहाल रहे। उम्मीद है हमारी दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को एक लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय भी अवश्य दें। आपकी राय हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। धन्यवाद।